हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Amroha classes में। प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। जैसे कि आप सभी को पता है, parinam batch के अंतर्गत हिंदी में हमारा चैप्टर चल रहा है वर्णमाला, जिसकी एक क्लास हम बहुत अच्छे से कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखी है तो प्ले लिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगी, वहाँ जाकर देख सकते हैं। आज हम करने वाले सेकेंड क्लास। प्यारे बच्चों, पहली क्लास में हमने स्वरों को कंप्लीट किया था, आज दूसरी क्लास में व्यंजन को कंप्लीट करने वाले हैं और दो क्लास में हमारा ये चैप्टर बहुत अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा। तो चलते हैं, क्लास शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हेडिंग डाल देंगे व्यंजन, ठीक है। बिल्कुल आपको इसी तरीके से नोट्स बनाने हैं जिस तरीके से मैं आपको बनवा रहा हूँ, ठीक है। इस तरीके का नोट्स तैयार करेंगे तो एग्जाम टाइम पे जब आपके एग्जाम का समय आ जाएगा, ठीक है, तो आपको रिवीजन करने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी और एकदम से आपका रिवीजन अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि इस तरीके से नोट्स बने होते हैं तो रिवीजन करने में अच्छा लगता है। क्लियर है? तो क्या डाल देंगे हेडिंग, व्यंजन। अब जो बच्चे पहली क्लास किए होंगे उनको पता होगा vyanjan kise kehte hain, क्योंकि पहली क्लास में हमने व्यंजन की डेफिनेशन जान ली थी, ठीक है। किसको कहते हैं व्यंजन? आप कहेंगे सर जिन वर्णों का उच्चारण स्वरों की सहायता से होता है उन्हें व्यंजन कहते हैं। जैसे हमारा क्या क्या है, ये एक व्यंजन है, इसका उच्चारण किसकी सहायता से होता है? क्या स्वर की सहायता से होता है? तो आप कहेंगे सर बिल्कुल होता है, क्योंकि जब मैं इसको तोड़ूंगा तो इसके नीचे हल लगेगा, प्लस इसमें कौन सा स्वर छिपा है, ए स्वर छिपा है, ठीक है। तो इसका जो उच्चारण हो रहा है वो किसकी सहायता से हो रहा है, स्वर की सहायता से हो रहा है। तो इसे क्या कहेंगे, व्यंजन कहेंगे। क्लियर है? डेफिनेशन से भी क्वेश्चन बन जाता है, मैंने पहली क्लास में बता दिया था, इसलिए अगर पहली क्लास हमने नहीं देखी तो पहले उसको जाकर देखें, उसके बाद इसको देखें और नोट्स अपने अच्छे से बनाते हुए चलें। क्लियर है? अब इस तरीके से तीन भागों में आपको बांट लेना है। तीन भागों में आप बांटेंगे इस तरीके से, बिल्कुल ऐसे ही आपको नोट्स बनाने हैं। अब तीन भागों में बांटने के बाद सबसे पहला क्वेश्चन ये बन जाता है, व्यंजन की मूल संख्या कितनी होती है? तो आपको टिक करना है तैंतीस, थर्टी थ्री, ठीक है। इसमें पच्चीस स्पर्श व्यंजन होते हैं, चार अंतस्थ व्यंजन होते हैं और चार ऊष्म व्यंजन होते हैं। क्वेश्चन ये भी बन सकता है स्पर्श व्यंजन की संख्या कितनी होती है, पच्चीस। क्वेश्चन ये भी बन सकता है अंतस्थ व्यंजन की संख्या कितनी होती है, चार। क्वेश्चन ये भी बन सकता है ऊष्म व्यंजन की संख्या कितनी होती है, चार, ठीक है। टोटल मिला के क्या हो जाते हैं, ये व्यंजन की मूल संख्या कितनी हो गई, तैंतीस। बताओ यहाँ तक किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है? आप कहेंगे सर कोई भी दिक्कत नहीं है। आगे वो कह सकता है व्यंजन की कुल संख्या कितनी होती है। व्यंजन की कुल संख्या पूछा जाएगा तो आप कहेंगे सर थर्टी नाइन, उनतालीस, ठीक है, जिसमें पच्चीस स्पर्श व्यंजन होते हैं, चार अंतस्थ व्यंजन होते हैं, चार ऊष्म व्यंजन होते हैं चार संयुक्त व्यंजन होते हैं और दो द्विगुण व्यंजन होते हैं। जब आप इनको टोटल जोड़ रहे होंगे तो ये कितना आ रहा होगा? उनतालीस आ रहा होगा, आप जोड़ सकते हैं। क्लियर है? क्वेश्चन आपसे ये भी बन सकता है कि अंतस्थ व्यंजन की संख्या कितनी होती है, तब आप कहेंगे सर चार। उस व्यंजन की चार, संयुक्त व्यंजन की संख्या कितनी होती है? चार। कौन कौन से होते हैं सब कुछ डिटेल में चर्चा करेंगे। द्विगुण व्यंजन की संख्या कितनी होती है? दो। स्पर्श व्यंजन की संख्या पूछे तो कितनी होती है? पच्चीस। क्लियर है इतना? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर है। आपसे पूछा है व्यंजन के भेद कितने होते हैं, आप कहेंगे सर तीन। कौन कौन से? नंबर एक स्पर्श व्यंजन, नंबर दो अंतस्थ व्यंजन और नंबर तीन ऊष्म व्यंजन। इतनी बात क्लियर हुई? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर है। आगे हेडिंग लगा देंगे व्यंजन के भेद। व्यंजन के भेद हेडिंग डाल देंगे व्यंजन के भेद। अब व्यंजन के तीन भेद मैंने बताए हैं तो तीनों को इस तरीके से बांट लेंगे, तीनों को इस तरीके से बांट लेंगे। नंबर एक स्पर्श व्यंजन, याद रखेंगे स्पर्श व्यंजन के तीन नाम होते हैं, वो कोई सा भी दे सकता है। स्पर्श व्यंजन के कितने नाम होते हैं? तीन। नोट करके लिख लेंगे। एक इसका नाम वर्गीय व्यंजन भी होता है, वर्गीय व्यंजन, ठीक है, वर्गीय व्यंजन। और इसको और किस नाम से जाना जाता है? और उदित व्यंजन के नाम से भी इसको जाना जाता है, उदित व्यंजन, ठीक है। स्पर्श व्यंजन के कितने नाम? स्पर्श व्यंजन के कितने नाम? आप कहेंगे सर तीन नामों से जाना जाता है। एक वर्गीय व्यंजन भी दे सकता है वो, वर्गीय व्यंजन, और या वो क्या लिख सकता है? उदित व्यंजन, उदित व्यंजन, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या बनेगा? स्पर्श व्यंजन की संख्या कितनी होती है? आप कहेंगे सर पच्चीस। स्पर्श ना देके वो घुमा सकता है थोड़ा सा। वर्गीय व्यंजन की संख्या कितनी होती है? आप कहेंगे सर स्पर्श व्यंजन को ही वर्गीय व्यंजन बोलते हैं, इनकी संख्या ही पच्चीस। इस वर्गीय ना देके उदित बोल सकता है, उदित व्यंजन की संख्या कितनी होती है? आप कहेंगे सर पच्चीस। इतनी बात क्लियर हुई? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर है। इसमें कैसे प वर्ग तक के सभी वर्ण आते हैं, कैसे प तक जो पच्चीस वर्ण होते हैं वो सभी इसमें आते हैं स्पर्श व्यंजन में, ठीक है। आगे डालेंगे अंतस्थ व्यंजन, इनकी संख्या कितनी होती है? चार। य, र, ल और व, य, र, ल, व, ठीक है, याद रखेंगे, बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। और होता ऊष्म व्यंजन, ऊष्म व्यंजन की संख्या कितनी होती है? आप कहेंगे सर चार होती है, तीनों से इसमें आ जाएंगे और है, तीनों से और है जो होते हैं ये क्या होते हैं? ऊष्म व्यंजन होते हैं। क्या होते हैं? ऊष्म व्यंजन होते हैं। इस है को याद रखेंगे, इसको क्या कहते हैं? काकलीय वर्ण भी कहते हैं। क्या कहते हैं? काकलीय वर्ण भी कहते हैं, ठीक है, काकलीय वर्ण भी कहते हैं। क्या कहते हैं? है को क्या कहते हैं? काकलीय वर्ण। याद रखेंगे, क्वेश्चन बहुत बनता है, निम्न में काकलीय वर्ण कौन सा है? तो इस है को क्या कहते हैं? काकलीय वर्ण भी कहते हैं। क्लियर? इतनी बात क्लियर? यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है। अभी सब पे बात करेंगे, रै की बात करेंगे, वै की, सबकी बात करेंगे, टेंशन बिल्कुल मत लो। अब आगे चलते हैं। आगे ये जरूर आपके प्यारे बच्चों याद होनी चाहिए, ठीक है, ये आपके जरूर याद होनी चाहिए, ये आपके याद होनी चाहिए। आज आपका बस ये काम है कि आपको ये पूरी याद करनी है लिखकर, ठीक है। आज आपको क्या करनी है? ये पूरी याद करनी है लिखकर, इतना काम बस आज आपको करना है। क्लियर? मैंने क्या बताया था, स्पर्श व्यंजन की संख्या कितनी होती है? आप कहेंगे सर 25 बताई थी। कहाँ से? आप कहेंगे सर कै वर्ग से पै वर्ग तक। तो कै वर्ग ये शुरू हो जाता है, कै वर्ग से कहाँ तक? पै वर्ग तक। कै वर्ग से, कै वर्ग से कहाँ तक? पै वर्ग तक। तो कै वर्ग आप इनको टोटल गिनेंगे तो कितने हो जाएंगे? ये एक लाइन में कितने हैं? 1 2 3 4 5 हैं। ये टोटल कितनी लाइनें हैं? 5 इसमें हैं, 5 इसमें हैं, 5 इसमें हैं, 5 ये हैं और 5 ये हैं। तो टोटल कितने हो गए आपके सर? 25। तो ये 25 के 25 क्या होते हैं? स्पर्श व्यंजन होते हैं। इनका उच्चारण किस तरीके से करते हैं? क, ख, ग, घ, अंगा। क्या होता है ये? अंगा। च, छ, ज, झ, इया। क्या होता है? इया। ट, ठ, ड, ढ, ड़। त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म। ठीक है, ये आपके याद हो जाने चाहिए। आज आपका ये काम है, ये आपके याद होने चाहिए, ठीक, ठीक है, क्योंकि यहाँ से 2 से 3 क्वेश्चन भी बन जाते हैं और किस तरीके से बनते हैं वो भी देख लीजिए। क्लियर है? और आपको इसके ऊपर ये पहला वर्ग लिख लेना है, ठीक है। ये कौन सा वर्ग है? ये पहला वर्ग, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा और ये पांचवा। ये पूरा क्या है? पहला वर्ग, ये दूसरा वर्ग, ये तीसरा वर्ग, ये चौथा वर्ग, ये पांचवा वर्ग। क्लियर है? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर है। इतना करने के बाद आपको अब हेडिंग लगा देनी है, प्राणवायु या उच्चारण प्रयत्न के आधार पर व्यंजन के भेद। कितने भेद होते हैं? प्राणवायु या उच्चारण प्रयत्न के आधार पर व्यंजन के दो भेद होते हैं। कौन कौन से? एक अल्प प्राण और दूसरा महाप्राण। एक अल्प प्राण और दूसरा महाप्राण। अब अल्प प्राण क्या होते हैं? पहले हेडिंग डाल देंगे अल्प प्राण।
जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में, जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में सांस वायु अल्प मात्रा में निकले, मतलब जो हमारी सांस होती है वो सांस वायु अल्प मात्रा में निकले, उसे अल्प प्राण कहते हैं, उसे अल्प प्राण कहते हैं। कौन कौन से होते हैं ये? पहला, तीसरा और पांचवा वर्ग। पहला, तीसरा और पांचवा वर्ग, इसीलिए मैं कह रहा हूँ याद होना चाहिए। पहला, तीसरा और पांचवा वर्ग, ये पहला वर्ग पूरा, ठीक है, पहला, तीसरा ये पूरा वर्ग और पांचवा वर्ग, ये क्या है? अल्प प्राण हैं। क्या है? अल्प प्राण हैं। पहला वर्ग, तीसरा वर्ग और पांचवा वर्ग ये क्या है? अल्प प्राण है। याद रखेंगे, पहला, तीसरा, पांचवा क्या है? ये अल्प प्राण है। पहला, तीसरा और पांचवा प्लस सभी अंतस्थ व्यंजन जो होते हैं चार के चार, वो क्या होते हैं? अल्प प्राण होते हैं। और सभी स्वर जो होते हैं बाबू वो किस में आते हैं? अल्प प्राण के अंतर्गत आ जाते हैं। किसके अंतर्गत? अल्प प्राण के अंतर्गत आ जाते हैं। किसी बच्चे को यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं है? आप कहेंगे सर कोई भी दिक्कत नहीं है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ। अब देखेंगे महाप्राण किसे कहते हैं, महाप्राण किसे कहते हैं। ठीक है, आप सोच रहे हैं सर क्वेश्चन कैसे बनेगा, अभी याद करिए इनको, मैं आपका टेस्ट भी लगवाऊंगा किस तरीके से क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। महाप्राण किन्हें कहते हैं? जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में श्वास वायु अधिक मात्रा में निकले उसे महाप्राण कहते हैं, उसे महाप्राण कहते हैं। दूसरा और चौथा वर्ग, दूसरा और चौथा वर्ग, दूसरा और चौथा वर्ग, दूसरा ये पूरा, दूसरा और चौथा वर्ग, ये पूरे क्या हैं? ये महाप्राण हैं। ये क्या हैं? महाप्राण हैं। और पहला और तीसरा और पांचवा क्या है? ये अल्प प्राण है। दूसरा और चौथा क्या है? ये महाप्राण है। इतना क्लियर? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर है। ठीक है, अगर आपसे कहा जाए क्या क्या है, आप कहेंगे सर अल्पप्राण। च क्या है? क्योंकि ये च, ट, त, और आपसे पूछ ले नीचे क्या है, प, ये क्या है सब, ये ये सब क्या है? आप कहेंगे सर ये पहले वर्ग में आ रहे हैं, पहला, तीसरा, पहला, तीसरा और पांचवा वर्ग क्या है? ये हमारे अल्प प्राण हैं। क्लियर? महाप्राण बोला तो दूसरा और चौथा, महाप्राण बोलेगा तो दूसरा और चौथा क्या है? ये हमारे महाप्राण हैं। इतना क्लियर? दूसरा और चौथा क्या है? महाप्राण है। प्लस ऊष्म व्यंजन को भी क्या कहा जाता है? महाप्राण कहा जाता है। ऊष्म व्यंजन कौन कौन से होते हैं आपको पता है? कौन कौन से होते हैं? तीनों से, और है, ठीक है। ये क्या है सब, ये क्या है? ऊष्म व्यंजन हैं। ये क्या होते हैं? महाप्राण होते हैं। क्लियर हुई बात? आप कहेंगे सर इतना क्लियर हो गया। आगे चलते हैं, आगे देखेंगे। अब आगे हेडिंग डाल देंगे, स्वर तंत्री में कंपन के आधार पर व्यंजन के भेद। स्वर तंत्री में जो कंपन होता है उसके आधार पर व्यंजन के कितने भेद होते हैं? क्वेश्चन बन सकता है, दो भेद होते हैं। कौन कौन से? सबसे पहले डाल देंगे अघोष। क्या डाल देंगे? अघोष। तो प्यारे बच्चों अघोष क्या होते हैं? जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में हमारी स्वर तंत्रियों में कंपन नहीं होता। क्वेश्चन बन सकता है, जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में हमारे स्वर तंत्रियों में कंपन नहीं होता उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें क्या कहते हैं? अघोष कहते हैं, अघोष व्यंजन कहते हैं। इतना क्लियर? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर है। पहला और दूसरा क्या होते हैं हमारे? पहला और दूसरा वर्ग क्या होते हैं? अघोष होते हैं। पहला और दूसरा वर्ग, पहला और दूसरा वर्ग क्या होते हैं? ये पहला वर्ग और ये दूसरा वर्ग, पहला और दूसरा वर्ग क्या होते हैं? ये ये क्या होते हैं? अघोष होते हैं। याद रखेंगे क्या होते हैं? अघोष होते हैं। और तीनों से जो होते हैं ये भी किसके अंतर्गत आते हैं? अघोष के अंतर्गत भी आते हैं। किसके अंतर्गत आते हैं? अघोष के अंतर्गत आते हैं। इतनी बात क्लियर हुई? आपका आंसर बिल्कुल क्लियर हो चुकी है। आगे प्यारे बच्चों आपसे पूछ सकता है सघोष या घोष, सघोष या घोष, ठीक है। तो ये क्या होते हैं? जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में हमारे स्वर तंत्रियों में कंपन होता है, जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में हमारे स्वर तंत्रियों में कंपन होता है उन्हें क्या कहते हैं? सघोष व्यंजन कहते हैं, ठीक है। ये कौन कौन से होते हैं? तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ग, तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ग, तीसरा, चौथा, पांचवा, प्लस अंतस्थ व्यंजन क्या होते हैं? ये भी सघोष होते हैं, प्लस सभी स्वर, सभी स्वर और इसमें है भी आएगा, ठीक है। इसमें क्या आएगा? है भी आ जाएगा। ये क्या होते हैं? सघोष या घोष। क्लियर है? कौन कौन से होते हैं? तीसरा, चौथा, पांचवा, तीसरा, चौथा, पांचवा, तीसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, तीसरा, चौथा, पांचवा, क्या होते हैं ये? सघोष या घोष। इतनी बात क्लियर हुई? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर हो चुकी है। याद करने आपको कैसे भी आप याद करना, ठीक है। और ट्रिक से कहोगे तो याद करा दूंगा मैं एक वीडियो में, पर अभी बस आप नोट्स अच्छे से बना लीजिए और जो भी आप कैसे भी दिमाग लगा के इनको याद कर लीजिए बस, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर हो चुकी है, ठीक है।
तीसरा, चौथा, पांचवा और पहला और दूसरा वर्ग क्या होंगे? अघोष होंगे, ठीक है। अंतस्थ व्यंजन, सभी स्वर और है किसके अंतर्गत आएंगे? आपसे ये भी पूछ सकता है कौन सा वर्ण, कौन सा वर्ण महाप्राण, महाप्राण और महाप्राण और घोष और एक उच्चारण के आधार पर कोई भी पूछ सकता है, ठीक है। घोष दोनों हैं, घोष दोनों हैं, ठीक है। कोई इस तरीके से ऑप्शन देगा तो आपको याद रखना है। अभी आपने क्या देखा है, अभी आपने क्या देखा, ये प्यारे बच्चों है क्या है, है जो है ये है भी आप देखेंगे ये क्या है, सघोष या घोष भी है, और ये किसके अंतर्गत भी आता है, ये बाबू किसके अंतर्गत भी आता है, ये किसके अंतर्गत, महाप्राण के अंतर्गत भी आता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है क्वेश्चन किस किस तरीके से बनेगा, सब कुछ आपको मैं जब टेस्ट लूँगा आपको तो उसमें सब कुछ आपको मिल जाएगा, ठीक है। जब इसकी मैं आपको प्रैक्टिस कराऊंगा, बस अभी आप जिस तरीके से बता रहा हूँ आपको याद रखने हैं। आगे चलेंगे, आगे डाल देंगे आगत व्यंजन। क्या डाल देंगे? आगत व्यंजन। आगत व्यंजन बाबू इनकी संख्या जो मानी गई है दो मानी गई है। कहीं कहीं आपको किसी बुक में चार मिल सकता है, किसी बुक में दो मिल सकता है, ठीक है। बट जो क्वेश्चन पूछा गया था यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा, उसमें क्या मानी गई इनकी संख्या? दो मानी गई। कौन कौन सी होती है? जे और फे, ठीक है। इनके नीचे याद रखना नुक्ता लगा होता है। क्या लगा होता है? नुक्ता लगा होता है। इनके नीचे क्या लगा होता है? इस तरीके का नुक्ता लगा होता है। क्लियर। ये क्या होते हैं? आगत व्यंजन होते हैं। आगत का मतलब होता है आया हुआ, अर्थात आया हुआ। कहाँ से, कहाँ से आया हुआ? अरबी और फारसी से आए हुए हैं। ये कहाँ से? अरबी और फारसी भाषा से आए हुए हैं। इतना क्लियर आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर हो चुका है। आगे नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे पार्श्विक व्यंजन। पार्श्विक व्यंजन इसकी डेफिनेशन से भी क्वेश्चन बना है। इसका तो सबको पता होता है कि लय क्या है, ये पार्श्विक व्यंजन है, पर डेफिनेशन भी पता होनी चाहिए। जिन व्यंजन वर्णों का उच्चारण करते समय हवा जीभ के बगल से निकल जाए, क्वेश्चन किस तरीके से बनेगा? जिन व्यंजन वर्णों का उच्चारण करते समय हवा जीभ के बगल से निकल जाए उन्हें क्या कहते हैं? तो उसे क्या कहते हैं बाबू? पार्श्विक व्यंजन कहते हैं। लय क्या है? एक पार्श्विक व्यंजन है। इतना क्लियर। आगे डालेंगे लुंठित या प्रकंपित व्यंजन। लुंठित, लुंठित या प्रकंपित व्यंजन। जिन व्यंजन वर्णों का उच्चारण करते समय जीभ मुख के मध्य तेजी से लड़खड़ाए, जिन व्यंजन वर्णों का उच्चारण करते समय जीभ मुख के मध्य तेजी से लड़खड़ाए उसे लुंठित व्यंजन कहते हैं। र क्या है? एक लुंठित या प्रकंपित व्यंजन, ठीक है। र को पूछेगा तो क्या है ये? लुंठित या प्रकंपित व्यंजन होता है। आगे प्यारे बच्चों क्वेश्चन बन जाता है अर्धस्वर से। जो ध्वनियां कभी स्वर हो, कभी व्यंजन हो। जो ध्वनियाँ कभी स्वर हो, मतलब वो कभी स्वर बन जाएं और कभी व्यंजन हो, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें अर्धस्वर कहते हैं। जैसे यह का प्रयोग, यह का प्रयोग कभी स्वर में भी कर लेते हैं हम, कभी व्यंजन में भी कर लेते हैं, ठीक है। जैसे गई लिखते हैं तो इसमें कोआ लिखते हैं तो बै में भी कर लेते हैं, और बै का प्रयोग हम स्वर में भी कर लेते हैं और व्यंजन में भी कर लेते हैं, ठीक है। तो अर्धस्वर क्या होते हैं? जो ध्वनियाँ कभी स्वर कभी व्यंजन हो उन्हें अर्धस्वर कहते हैं। यह और वह क्या है? हमारे अर्धस्वर हैं। क्वेश्चन बन जाता है, चार ऑप्शन आपको देगा, निम्न में अर्धस्वर है, तो आपको पता होना चाहिए यह और वह क्या है, हमारे अर्धस्वर हैं। क्लियर। आगे देखेंगे प्यारे बच्चों द्विगुण व्यंजन। क्या देखेंगे? द्विगुण व्यंजन। सबसे पहले इसके, इसको तीन नामों से जाना जाता है, ठीक है। याद रखने तीनों नाम, हो सकता है पता ना कौन सा दे दे, ठीक है, कौन सा दे दे कुछ नहीं पता उसकी। द्विगुण या फिर बोल सकता है संकर, संकर ही बोल सकता है, या फिर इसका तीसरा नाम होता है ताड़नजात, ठीक है। कौन सा? ताड़नजात। याद रखेंगे कौन सा? ताड़नजात, ठीक है। द्विगुण बोल सकता है या संकर बोल सकता है या ताड़नजात बोल सकता है। <clears throat> ये कौन से होते हैं? इनकी संख्या कितनी होती है? दो होती है। आप देख सकते हैं ये क्या है, ये क्या है, आप इसे देखो, इसे जो बोलते हो इसे क्या बोलते हो? डे, डे डलिया, ठीक है, डे डलिया। इससे क्या बोलते हो? ढे ढक्कन। क्या बोलते हो? ढे ढक्कन। क्लियर। अब अगर मैं ध्यान रखना, क्लियर है। अब मैं इसे क्या बोलूंगा? अड़ा, ए बनाना अड़ा। क्या बोलेंगे? अड़ा। क्या बोलेंगे? अड़ा। आपने देखा होगा, आपने जब पहले क्लास में बच्चों को अड़ाई खाली इस तरीके से बोलते हैं, ठीक है, और इसके, इसको क्या बोलेंगे? अड़ाई, अड़ाई, ठीक है, इस तरीके से। पर आपसे बुलवाएगा नहीं, केवल आपको पता होना चाहिए द्विगुण कितने होते हैं, दो होते हैं। क्यों होते हैं द्विगुण, क्यों कहते हैं इनको? क्योंकि इनमें दो भाषाओं के गुण पाए जाते हैं, इसलिए इनको द्विगुण व्यंजन कहते हैं, इसलिए इनको द्विगुण व्यंजन कहते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, और इनका जो होता है क्वेश्चन ऐसे ही बन सकता है। इन वर्णों का उच्चारण करते समय, लिखना चाहो लिख सकते हो, इन वर्णों का उच्चारण करते समय जीभ पहले ऊपर उठकर, पहले ऊपर उठकर मूर्धा को स्पर्श करती है और फिर तेजी से नीचे गिरती है, ठीक है। इन वर्णों का उच्चारण करते समय, इन वर्णों का उच्चारण करते समय जीभ पहले ऊपर उठकर मूर्धा को स्पर्श करती है और फिर तेजी से नीचे गिरती है, ठीक है, फिर तेजी से नीचे गिरती है। आपको याद रखना है इनसे इनसे क्वेश्चन बन जाता है, इनसे कभी किसी शब्द की शुरुआत नहीं होती, इनसे कभी किसी शब्द की शुरुआत नहीं होती। क्वेश्चन बन सकता है किस वर्ण से कभी किसी शब्द की शुरुआत नहीं होती, तो आपको पता होना चाहिए। जैसे मैंने ये डलिया लिखा था, ठीक है, तो अगर मैं इसके नीचे ये लगा देता हूँ तो ये गलत है, ठीक है, क्योंकि इनसे कभी भी किसी शब्द की शुरुआत नहीं होती। ढक्कन लिखा था, अगर मैं ये लगा देता बाबू तो ये क्या था, गलत था, ठीक है, क्योंकि इनसे कभी भी अगर किसी शब्द के शुरू में आ जाएं तो वो शब्द क्या होगा, वर्तनी के अनुसार गलत हो जाएगा, ठीक है। आपको पता होना चाहिए इनसे कभी किसी शब्द की शुरुआत नहीं होती, और बहुत इतिहास है इसके बारे में अभी नहीं जानेंगे, हमको बस इतना जानना है, ठीक है। जब हम डिटेल में पढ़ेंगे बात की बात है, जब पढ़ते रहेंगे, केवल हमारे लेवल का भी इतना ही है, हमको इतना पढ़ना है, फालतू वीडियो लंबी करने से कोई फ़ायदा नहीं है। क्लियर हो गया इतना? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर है। आगे चलते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन क्या होता है ये संयुक्त व्यंजन? यदि दो व्यंजन एक साथ बोले जाएं, दो व्यंजन एक साथ बोले जाएं तो उन्हें संयुक्त व्यंजन कहते हैं, तो उन्हें संयुक्त व्यंजन कहते हैं। ये कौन कौन से होते हैं, कौन कौन से होते हैं ये? क्षेत्रज्ञ, इस तरीके से याद रखने, कक्षा वाला छः, ठीक है, इस तरीके से आपने लिखा होगा तो ये होता है, ठीक है। इसका बाबू किस किस से मिलकर बना होता है, ये क्वेश्चन बहुत बनता है, ये किसके योग से बना होता है, चार ऑप्शन देता है आपको, बहुत दिक्कत हो जाती है, ठीक है, ये कुछ नहीं है, किस किस के योग से बना है ये? आप कहेंगे सर क्या के नीचे हलंत प्लस षटकोण वाला से, इसके योग से बना है, ठीक है, जहां भी ये ऑप्शन मिलेगा हम टिक कर देंगे। क्लियर, इतनी बात क्लियर? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर है। ऊपर से अगर ये त्रय पूछा है किसके योग से बना है, आप कहेंगे सर तय के नीचे हल लगा है प्लस रे। ज्ञ ज्ञानी पूछा है ज्ञानी, तो ये किसके, जय के नीचे हलंत लगा है प्लस यहाँ। श्रय पूछा है स के नीचे हलंत लगा है प्लस रे। याद रखना पहले वाले के नीचे हलंत लगा होता है, बहुत अच्छे से तुम्हारे ये याद होने चाहिए, ठीक है, बहुत अच्छे से तुम्हारे ये याद बाबू होने चाहिए। बताओ किसी को कोई दिक्कत तो नहीं यहाँ पे? आप कहेंगे सर कोई भी दिक्कत नहीं है। ये चारों क्या हैं, ये ये चारों क्या हैं? आप कहेंगे सर संयुक्त व्यंजन। मैंने बताई थी ना इनकी संख्या चार होती है, चार कौन कौन सी होती है आप देख सकते हैं। क्लियर इतनी बात। और एक क्वेश्चन और यहाँ से बनता है बार बार, हिंदी शब्दकोश में हिंदी शब्दकोश में छह वर्ण किसके बाद आता है? ये जो होता है इसका जो होता है किसके बाद आता है, छह वर्ण किसके बाद आता है? तो आप कहेंगे सर क्या के बाद आता है, ठीक है, क्योंकि बोल सकता है क्या के बाद कौन सा वर्ण आता है, तो ये आता है छह का भी ख लगाई जाओ, ठीक है। आपसे पूछ ले तय के बाद कौन सा वर्ण आता है तो आप इसको लगाएंगे। आपको जैसे पूछ ले जय के बाद कौन सा वर्ण आता है आप इसको लगाएंगे। आपसे इससे पूछ ले इसके बाद कौन सा आता है आप इसको लगाएंगे। क्लियर है? हिंदी शब्दकोश में अगर पूछ ले त्रय, त्रय पूछ ले मान लो, ठीक है, हिंदी शब्दकोश में त्रय वर्ण किसके बाद आता है, तो आप कहेंगे सर ये आता है इसके बाद, तहलंत के बाद। क्लियर? इतनी बात क्लियर हुई? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर हो चुकी है, यहाँ तक कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आगे डाल देंगे उच्चारण स्थान, जहां से बहुत क्वेश्चन बनता है। उच्चारण स्थान, सबका उच्चारण स्थान मैंने एक साथ कर लिया है, स्वरों का भी और व्यंजनों का भी, ठीक है, स्वर का भी और व्यंजन का भी। क्या डाल देंगे? उच्चारण स्थान। अब उच्चारण स्थान को कैसे याद करेंगे, मैंने आपसे कहा है आपको ये तो टेबल जरूर याद रखनी है, पूरी टेबल आपको ये स्पर्श व्यंजन वाली पूरी आपके याद होनी चाहिए, पूरी आपके याद होनी चाहिए, मैंने आपसे कह दिया है, ठीक है। याद कर लेंगे, आज इतना काम तो कम से कम कर ही लेना। और इस साइड के टी एम दो, ठीक है, इस तरीके से लिखेंगे। जैसे आप शादी होती है तो आप कह रहे हो किसी से कि मुझको क्या चाहिए, मुझको के टी एम दो, के टी एम एक बाइक होती है, मुझको क्या दो, के टी एम दो, इस तरीके से कह दोगे आप कहेंगे सर बिल्कुल यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब साइड में पहली लाइन में आपको इसमें ये भी लिख लेना है, इनको स्वरों का भी एक साथ ही काम कर देते हैं, ये लिख लेंगे, ठीक है, ए आ है और विसर्ग, ठीक है, इसको लिखेंगे छोटी बड़ी ये और से, री रे और से, ले और से, छोटा और बड़ा हो, इस तरीके से। क्लियर है? इतना काम कर सकते हो आप, कहेंगे सर कर सकते हैं। अगर इतना काम आपने कर लिया तो उच्चारण स्थान का क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। के का मतलब क्या होता है? आप कहेंगे सर के का मतलब कंठ। के का मतलब क्या होता है? कंठ होता है। क्या होता है के का मतलब? कंठ। अगर आपसे पूछा ये पूरी लाइन जो होती है बाबू, यहाँ से पूरी लाइन जो है ये कहाँ से बोली जाती है, किसी का भी पूछ लें आपसे कहाँ से होता है उच्चारण, कंठ से होता है। मान लो क्या का पूछे, क्या का उच्चारण कहाँ से होता है, कंठ से। ख का पूछे कंठ से, ग का पूछे कंठ से, घ का पूछे कंठ से, अंगा का पूछे कंठ से, ए का पूछे कंठ से, आ का पूछे कंठ से, है का पूछे कंठ से, विसर्ग का पूछे कंठ से। क्लियर है? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर है। अब इसी प्रकार दूसरी लाइन, टी का मतलब क्या होता है, तालु।
टी का मतलब क्या होता है? तालु। इन सभी का उच्चारण कहाँ से होता है? तालु से होता है। इन सभी का कहाँ से होता है? तालु से होता है, याद रखेंगे। अगली लाइन मूर्धा। इन सभी का उच्चारण कहाँ से होता है? मूर्धा से होता है, याद रखेंगे। इन सभी का उच्चारण कहाँ से होता है बाबू? इन सभी का उच्चारण कहाँ से होता है? मूर्धा से होता है, याद रखेंगे। नेक्स्ट लाइन, इन सभी का उच्चारण कहाँ से होता है? डी का मतलब दंत। डी का मतलब क्या होता है? दंत। इन सभी का उच्चारण कहाँ से होता है? दंत से होता है, ठीक है। नेक्स्ट याद रखेंगे, ओ का मतलब ओष्ठ। ओ का मतलब ओष्ठ। इन सभी का उच्चारण कहाँ से होता है? ओष्ठ से होता है। इतनी बात क्लियर, याद हो जाएगा। बस इतने बाबू मेहनत तो करनी पड़ेगी जब आपको सैंतीस बटे सैंतीस लाने हैं ना हिंदी में, क्योंकि हिंदी ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें फुल में से फुल मार्क्स भी ला सकते हैं और ये हमारे सिलेक्शन को बहुत ज़्यादा आसान कर सकती है। क्लियर है इतनी बात? आपसे फिर एक बात कहना चाहूँगा, अगर आपको वीडियो पसंद करती वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो प्यारे बच्चों, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दिया करो, ठीक है। आगे देखेंगे जिसमें बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, ठीक है, इनका उच्चारण में बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, सर ए और आई का उच्चारण कहाँ से होता है? इनका होता है कंठ तालव्य, कंठ और तालु दोनों को मिलाकर कहाँ से होता है? कंठ तालव्य। क्लियर? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर है। इनका उच्चारण कहाँ से होता है? ओ, औ और आगत स्वर का कहाँ से होता है? कंठोष्ठीय। कंठ और ओष्ठ दोनों को मिलाकर कहाँ से होता है? कंठोष्ठीय। अब प्यारे बच्चों इस बै का याद रखेंगे कहाँ से होता है, कहाँ से होता है? आप कहेंगे सर ये तो बहुत आसान है, दंतोष्ठीय, दंत और ओष्ठ। एक और याद रखेंगे, फै जो होता है बाबू ये नुक्ते वाला, ठीक है, ये नुक्ते वाला फै जो होता है इसका उच्चारण भी कहाँ से होता है? दंतोष्ठीय से होता है। क्लियर हो गया? किसी बच्चे को कोई दिक्कत? आप कहेंगे सर यहाँ तक कोई भी दिक्कत नहीं है, काफ़ी आसान है। अब नेक्स्ट हेडिंग लगा देंगे अनुनासिक, अनुनासिक, ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन बना था, अभी वीडियो का एग्जाम जो हुआ था अगर आपने प्रीवियस पेपर देखा होगा यहाँ से क्वेश्चन बना था, ठीक है। इसमें लिखेंगे, अनुनासिक में लिखेंगे, इसे चंद्र बिंदु भी कहते हैं, इसे चंद्र बिंदु, इसे चंद्र बिंदु भी कहते हैं, इसे चंद्र बिंदु भी कहते हैं। कौन सा वाला चंद्र बिंदु? ये देखा होगा आपने, ठीक है, ये चांद जो बना होता है इसे चंद्र बिंदु भी कहते हैं। क्लियर है? इनका उच्चारण, इनका उच्चारण, इनका उच्चारण, इनका उच्चारण मुंह और नाक की सहायता से किया जाता है। मुंह और नाक की सहायता से इनका उच्चारण मुंह और नाक की सहायता से किया जाता है। मुंह से अधिक एवं नाक से कम सांस निकलती है। मुंह से अधिक एवं नाक से कम सांस निकलती है। मुंह से अधिक एवं नाक से कम सांस निकलती है। जैसा आपने देखा क्वेश्चन बन जाता है, निम्न में अनुनासिक शब्द कौन सा है, ठीक है, जैसे जिसके ऊपर ये लगा होगा, ठीक है, जैसे आपका आंख हो गया, चांद, ठीक है, इस तरीके के जो शब्द होते हैं जिसमें ये चांद चांद बिंदी लगी होती है, वो कैसे शब्द होते हैं? अनुनासिक शब्द होते हैं। पहचान लोगे? बिल्कुल पहचान लेंगे। नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे निर्नुनासिक, ठीक है, नेक्स्ट हेडिंग की डालेंगे निर्नुनासिक। क्वेश्चन बन जाता है, केवल मुंह से बोले जाने वाले वर्णों को क्या कहते हैं? तो निर्नुनासिक कहते हैं। केवल मुंह से, केवल मुंह से बोले जाने, केवल मुंह से बोले जाने वाले वर्णों को निर्नुनासिक कहते हैं, ठीक है, जो केवल मुंह से बोले जाते हैं। जैसे हमारा इधर हो गया, इधर मैं लिखता हूँ केवल मुंह से बोला जा रहा है, उधर, अगर, मगर, ठीक है, ये सब कैसे हैं? निर्नुनासिक हैं। क्लियर इतनी बात आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर है। अब आपको नासिक के तो पता होगा, ठीक है, अब एक बात छूट गई आपकी, उसको लिख लेंगे नोट करके। बाबू ये पंचम वर्ण जो होते हैं, ठीक है, पंचम वर्ण, क्योंकि पहला दूस, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये अभी मैंने बता दिए थे, ये कौन से होते हैं? पांचवें वर्ग है ये, तो कौन से बोलेंगे इनको? पंचम वर्ण। क्या बोलेंगे? पंचम। ये पंचम वर्ण जो होते हैं इनका उच्चारण आपसे पूछ लेता है, तो इनका उच्चारण कहाँ से होता है? नासिक। कहाँ से होता है? नासिक के व्यंजन है ये। क्या है ये सभी? क्या है? नासिक के व्यंजन। ये क्या है सब? ये ये सब क्या है? नासिक के व्यंजन है। आपसे पूछ ले क्वेश्चन देकर कि निम्न में नासिक के व्यंजन कौन सा है, तो इन पांचों में से कोई सा ऑप्शन मिल सकता है, कौन सा है तो आप बता देंगे, ठीक है। ये पांचों क्या होते हैं? नासिक के व्यंजन, इनको पंचम वर्ण भी कहते हैं, ठीक है। इनकी संख्या कितनी होती है? नासिक के व्यंजन की संख्या कितनी होती है? आप कहेंगे सर छः होती है। आप कहेंगे सर पांच तो ये हैं, एक कहाँ है? तो आपको याद रखना है, एक जो होता है वो कौन सा होता है? इसके साथ ये होता अनुस्वार, ठीक है, ये भी क्या होता है, नासिक्य होता है। क्लियर है, याद रहेगा आप आंसर याद रहेगा। किसी बच्चे को यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, काफ़ी आसान था। तो प्यारे बच्चों ये हमारी वर्णमाला कंप्लीट हो जाती है। अगर किसी बच्चे का कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर प्यारे बच्चों हम शुरू करेंगे, आप कमेंट कर सकते हो कौन सा चैप्टर शुरू करना चाहिए। इससे पहले क्योंकि बहुत बच्चों के कमेंट आ रहे हैं सर मैथ भी पढ़ाइए, तो प्यारे बच्चों आपको बताया मैंने पहली क्लास में ही बोला था, ठीक है, मुझको इतना टाइम नहीं मिल पाता है, पर मैं पूरी कोशिश करूंगा कि चारों सब्जेक्ट आपके समय से कंप्लीट करा दूं। और आपका इतना फ़र्ज तो बनता है कि आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे मैं आपको एक दिन में तीन तीन क्लासेस दे पाऊँ अपना ऑफलाइन बंद करके, ठीक है। तो बच्चों आज के लिए इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब किया चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।